गाइस, जैसा कि आपको पता है कि 2024 में facebook से पैसे कमाना बिल्कुल आसान है और बहुत लोग facebook से लाखों रुपए कमा रहे हैं और facebook पर बहुत ज्यादा रीच है और facebook पर वीडियोस तुरंत की तुरंत वायरल हो जाती है। लेकिन पैसे कमाने के लिए सबसे पहले हमको अपने facebook को मोनेटाइज करना होगा। तो भैया आखिर उसको मोनेटाइज कैसे करेंगे? 2024 में facebook का मोनेटाइजेशन Criteria क्या है? आखिर मिनिमम कितने फॉलोअर्स क्या चाहिए जिससे मेरा facebook मोनेटाइज हो जाए और उससे भैया पैसा आने लगे, मतलब कि अर्निंग होने लगे। 2024 में बहुत सारे रूल एंड रेगुलेशन और जो Criteria होता ना, उसमें बहुत सारे चीजों में बदलाव हुआ है। तो उसको जल्दी से किस प्रकार से मोनेटाइज करके आप facebook से पैसा कमा सकते हैं, सारा कुछ के बारे में एकदम डिटेल से समझेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहां से आपको बिल्कुल डिटेल में और लाइव प्रूफ समझाने के लिए मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। मोबाइल के स्क्रीन पर आने के बाद सबसे पहले यहां से आपको अपना facebook खोलना है। तो यहां से मैंने अपना facebook खोल लिया है। facebook खोलने के बाद यहां पर आपको प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करना है। तो यहां से सिंपली आपको facebook के प्रोफेशनल डैशबोर्ड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप facebook के प्रोफेशनल डैशबोर्ड पर क्लिक कीजिएगा तो यहां पर आपको विभिन्न प्रकार के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जिनमें देखिए यहां पर होम देखने को मिल जाएगा, उसके बाद इनसाइट्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कि भैया कितना मेरा रीच वगैरह गया है, यहां से आप चेक कर सकते हैं। क्रिएशन पर क्लिक करके भैया आपका क्या क्रिएशन होना चाहिए, किस प्रकार के कंटेंट को आपको बनाना चाहिए, ये सबको चेक कर सकते हैं। इंगेजमेंट पर क्लिक करके किस प्रकार से आपके कंटेंट में इंगेजमेंट आ रहा है, किस प्रकार से रिस्पॉन्स आ रहा है, कैसा कमेंट आ रहा है, वो सब चेक कर सकते हैं। और सबसे लास्ट में यहां पर देखिए आपको एक मोनेटाइजेशन का आपको एक सेक्शन देखने को मिल रहा होगा, तो सिंपली मोनेटाइजेशन वाले सेक्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप मोनेटाइजेशन वाले सेक्शन पर क्लिक करते हैं तो यहां पर जितना भी facebook का मोनेटाइजेशन टूल है, यहां पर सारा टूल आपके सामने खुलकर आ जाएगा। तो देखिए facebook पर मुख्यतः छह प्रकार के मोनेटाइजेशन टूल होते हैं। अगर आप Facebook Page के ऊपर काम कर रहे हो तो आपको छह प्रकार के मोनेटाइजेशन टूल देखने को मिल जाएंगे। अगर आप facebook के प्रोफाइल के ऊपर काम कर रहे हो तो भैया उस पर आपको चार ही मोनेटाइजेशन टूल देखने को मिलेंगे। ये जो दो लाइव एड है और सब्सक्रिप्शन है, ये facebook के प्रोफाइल में आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो सबसे ऊपर में और सबसे पहला जो मोनेटाइजेशन टूल होता है, जो कि भैया एकदम कम फॉलोअर और जो तुरंत का तुरंत मोनेटाइज हो जाता है, वो होता है facebook के स्टार मोनेटाइजेशन। तो facebook के स्टार मोनेटाइज करके आप facebook से पैसा कमा सकते हो। तो उसका क्या Criteria होने वाला है, तो उसके लिए facebook के स्टार वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और थोड़ा सा नीचे स्लाइड करते हैं तो यहां पर देख सकते हैं कि facebook स्टार मोनेटाइज करने के लिए आपके Facebook Page या फिर प्रोफाइल के ऊपर मिनिमम 500 फॉलोअर्स होने चाहिए और वो जो 500 फॉलोअर्स हैं वो भैया आपको 30 दिन के भीतर कंप्लीट होना चाहिए। ठीक है, मतलब 30 दिन का भीतर कहने का मतलब होना चाहिए कि आपका भैया चाहे 10,000 फॉलोअर है चाहे 20,000 फॉलोअर है, लेकिन जब तक आपके 30 दिन में 30 दिन में मिनिमम 30 दिन में कम से कम 500 फॉलोअर्स बढ़ने चाहिए। अगर आपका ऐसा होता है तब भैया आप facebook पर स्टार को मोनेटाइज कर सकते हो लेकिन आप किसी भी प्रकार के मोनेटाइज को करने जाते हो तो यहां पर आपका कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी को आपको फॉलो करना जरूरी है। तो अगर आपके facebook प्रोफाइल या फिर पेज के ऊपर कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी इशू का समस्या आ गया है तो ये वीडियो खत्म होने के बाद एंड स्क्रीन पर आपको एक वीडियो देखने को मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख लीजिएगा। आपके Facebook Page या फिर प्रोफाइल पर से कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी इशू वाला समस्या दूर हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं भैया दूसरा मोनेटाइजेशन टूल्स का। तो भैया दूसरा मोनेटाइजेशन टूल्स होता है एड्स ऑन रील्स, जो कि भैया तगड़ा अर्निंग का एक जरिया होता है, ठीक है। तो एड्स ऑन रील्स पर जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो देखिए बेसिकली अगर आपको एड्स ऑन रील्स से अपने facebook को मोनेटाइज करना है तो इसके लिए कोई भी क्राइटेरिया नहीं होता है, ये ऑटो इनवाइटेड होता है। अगर आपको कोई बताता है कि भैया ये क्राइटेरिया कंप्लीट करने से एड्स ऑन रील्स आ जाएगा, ये करो, ये सेटिंग ऑन करो, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। केवल आप बेहतर क्वालिटी और बेहतर कंटेंट बनाओ और पर डे तीन रील डालो, ऑटोमेटिक facebook आपको एड्स ऑन रील्स के लिए इनवाइट करेगा। अगर आप facebook पर लॉन्ग वीडियो केवल बनाते हो तो एड्स ऑन रील्स आपको नहीं मिलेगा और ना ही आपको एड्स ऑन रील्स से कोई बेनिफिट होने वाला है। तो अगर आप facebook पर रेगुलर रील अपलोड करोगे और अच्छे क्वालिटी और एक कैटेगरी पर रील को अपलोड करोगे तब facebook एड्स ऑन रील्स के लिए आपको खुद इन्वाइट करेगा और उससे आप मोनेटाइज करके पैसे को कमा पाओगे। अब बात कर लेते हैं तीसरा मोनेटाइजेशन टूल्स का, जो कि भैया किसी किसी क्रिएटर के लिए तगड़ा अर्निंग का एक जरिया होता है। तो तीसरा मोनेटाइजेशन टूल्स में आप Facebook बोनसेस करते हैं। तो यहां पर देख सकते हैं कि भैया आपके जिस प्रकार के कंटेंट रहेंगे उस प्रकार से आपका अर्निंग होगा। इसके टर्म्स को फॉलो करके आप भैया अच्छे अच्छे कंटेंट को बनाकर, इंगेजिंग कंटेंट को बनाकर आप पैसे को कमा सकते हो और इसको एक्सेस करना एकदम सिंपल है, ये facebook बता रहा है। लेकिन अगर इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का बात कर लिया जाए तो भैया ये भी ऑटो इनवाइटेड होता है। इसके लिए आपको कोई भी क्राइटेरिया फॉलो करने का जरूरत नहीं होता है कि भैया हाँ पांच हजार फॉलोअर्स पर मिल जाएंगे, सात हजार फॉलोअर्स पर मिल जाएंगे, ऐसा कोई बात नहीं है। अगर आप facebook पर लॉन्ग वीडियोज को बनाते हो, आपके कंटेंट में दम होता है, आपका कंटेंट इंगेजिंग होता है और आपके कंटेंट को लोग शेयर करते हैं, अगर आपका facebook किसी भी मोनेटाइजेशन टूल से मोनेटाइज है ऑलरेडी, तब आपको Facebook बोनसेस के लिए ऑटोमेटिक facebook इनवाइट कर देगा। अगर आप ओरिजिनल क्वालिटी के कंटेंट को बनाते हो और आपका कंटेंट इंगेजिंग होता है तब आपको Facebook बोनसेस के लिए इनवाइट करेगा। इसके जरिए आप पाँच सौ डॉलर के लिए इनवाइट करेगा या फिर एक हजार डॉलर के लिए इनवाइट करेगा या फिर पंद्रह सौ डॉलर के लिए आपको facebook इनवाइट करेगा। तो भैया Facebook बोनसेस के थ्रू आप पाँच सौ डॉलर से लेकर पंद्रह सौ डॉलर आराम से कमा सकते हो, उसके लिए कोई दिक्कत वाली बात होने वाली नहीं है। तो अब बात कर लेते हैं भैया चौथे मोनेटाइजेशन टूल्स के तरफ, जो कि भैया अब तक का facebook पर सबसे तगड़ा अर्निंग का सोर्स माना जाता है और बहुत लोग जितने भी क्रिएटर है, सारे क्रिएटर भैया facebook पर इसी मोनेटाइजेशन टूल्स को लेकर परेशान रहते हैं और इसी से पैसा कमाना चाहते हैं और बहुत लोग इसी से भी पैसा कमाते हैं, ठीक है। तो उसका बात कर लेते हैं, तो उसका नाम है भैया इन स्ट्रीम एड। तो जैसे ही हम इन स्ट्रीम एड पर क्लिक करते हैं तो भैया इन स्ट्रीम एड को मोनेटाइज करने के लिए आपको बहुत सारे क्राइटेरिया को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहां पर देख सकते हैं कि भैया आपके वीडियोज पर, लॉन्ग वीडियोज पर, अगर आपका लॉन्ग वीडियोज बनाते हो तभी आपका इन स्ट्रीम एड से अर्निंग बढ़ेगा। अगर आप शॉर्ट वीडियो को बनाते हो तब भैया आपको एड्स ऑन रील से अर्निंग बढ़ेगा। कंफ्यूज मत होइएगा, लॉन्ग वीडियो के लिए in stream ad long video monetize होता है और शॉर्ट वीडियो के लिए एड्स ऑन रील्स मोनेटाइज होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको वीडियोज बनाने के बदले पैसे मिलेंगे, आपको अच्छा अच्छा कंटेंट बनाना है। अगर इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का बात कर लिया जाए तो इसमें केवल और केवल पांच मोनेटाइजेशन क्राइटेरिया को आपको फॉलो करना होता है। तो सबसे पहला क्राइटेरिया में बोलता है कि you reside in an eligible country, मतलब आप एलिजिबल कंट्री में होने चाहिए। तो अगर आप इंडिया से हो तो भैया आप एलिजिबल कंट्री में हो। अगर आपका अपना कंट्री चेक करना है तो यहाँ पर एलिजिबल कंट्री पर यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पर आपको बहुत सारे कंट्री का नाम देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप अपने कंट्री का नाम देख लीजिएगा। तो मैं इंडिया से हूं तो देखिए इंडिया इसके लिए एलिजिबल है, ठीक है। दूसरा क्राइटेरिया की बात कर लिया जाए जो कि सबसे खतरनाक होता है और सबसे हार्ड होता है, जिससे लोग बहुत ज्यादा डरते हैं। दूसरा होता है कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी। अगर आप facebook पर नया नया पेज बनाए हो तो भैया सिंपली ये कटकुट रहेगा। तो सबसे पहले आपको कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी को नहीं देखना है। सबसे पहले इसका जो मिनिमम क्राइटेरिया है पांच हजार फॉलोअर्स, उसको आपको कंप्लीट करना होगा और साठ हजार मिनट्स के क्राइटेरिया को आपको कंप्लीट करना होगा। अगर आप ओरिजिनल कंटेंट को बना रहे हो तो भैया ये आपका जो कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी है ना, ये ऑटोमेटिक हट जाएगा। अगर आपका फिर भी नहीं हट रहा है तो ये वीडियो खत्म होने के बाद जो वीडियो आएगा उसको देखिएगा तो आप हंड्रेड परसेंट उसको रिमूव कर पाइएगा। तो यहां पर बात कर लेते हैं तीसरा मोनेटाइजेशन क्राइटेरिया में, इसमें कम से कम मिनिमम आपको पांच हजार फॉलोअर्स कंप्लीट करने होंगे तभी आप इसको मोनेटाइज कर सकते हो। चौथा जो क्राइटेरिया होता है ये कंटेंट क्राइटेरिया होता है। कंटेंट क्राइटेरिया बोलने का मतलब है कि भैया इसमें आपको एक डेट दिया जाएगा, एक दिन दिया जाएगा, निश्चित समय अंतराल के दौरान आपको इसको कंप्लीट करना होगा, ठीक है। तो यहां पर कह रहा है कि आपको मिनिमम देखिए यहां पर साठ हजार मिनट्स के क्राइटेरिया को कंप्लीट करना होगा, वो भी साठ दिनों के अंदर। फॉलोअर्स के लिए कोई क्राइटेरिया नहीं होता है, मिनिमम पांच हजार होना चाहिए। वो आप एक दिन में करो, दस दिन में करो, एक साल में करो, दो साल में करो, या फिर आपका कितना भी पुराना फॉलोअर्स रहे उससे आपको मतलब नहीं है, केवल और केवल पांच हजार फॉलोअर्स होने चाहिए। लेकिन ये जो कंटेंट क्राइटेरिया होता है ना, इसमें एक समय अंतराल दिया जाता है। तो ये जो आपका साठ हजार मिनट्स का क्राइटेरिया है वो आपको 60 दिनों के अंदर कंप्लीट करना होगा और उसके बाद आपको कम से कम 30 दिनों में 5 एक्टिव वीडियोस डालना होगा। अगर ये सारे क्राइटेरिया को आप कंप्लीट कर लेते हो तो भैया कॉन्ग्रेचुलेसन, आप facebook से पैसे कमाने के लिए रेडी हो और इसको आप लॉन्ग वीडियो को मोनेटाइज करके facebook से तगड़ा इनकम कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं भैया लाइव एड्स के बारे में, यानी कि पचमा मोनेटाइजेशन टूल्स के बारे में। तो जैसे ही मैं लाइव एड्स पर क्लिक करता हूं तो सिंपली देखिए लाइव एड्स क्या होता है। अगर आप अपने facebook के ऊपर लाइव आते हो, अगर इसको आप मोनेटाइज कर लेते हो तब आपके लाइव वीडियोस पर भी ऐड चलेंगे, उससे आप अर्निंग कर पाओगे। तो भैया यूट्यूब में तो अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो मतलब लाइव एड भी मोनेटाइज है, लेकिन facebook के लिए इसके लिए अलग से क्राइटेरिया दे रखा है और इसको आपको अलग से मोनेटाइज करना होगा। तो इसको मोनेटाइज करने के लिए लगभग जो होता है एलिजिबल क्राइटेरिया इसमें 7 दिया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको एलिजिबल कंट्री में होना चाहिए, दूसरा आपको कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी को फॉलो करना होगा, और तीसरा जो होता है भैया उसमें इन स्ट्रीम एड में 5000 फॉलोअर चाहिए। लेकिन अगर आपको लाइव एड को मोनेटाइज करना है तो कम से कम आपको 10,000 फॉलोअर्स होने चाहिए। उसके बाद कंटेंट क्राइटेरिया का बात कर लिया जाए तो भाई यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर 60 दिनों के अंदर कम से कम आपके 6 लाख मिनट्स का क्राइटेरिया कंप्लीट होना चाहिए, और उसके साथ ही साथ आपको 60,000 लाइव मिनट्स के क्राइटेरिया को कंप्लीट करना होगा। मतलब आप जो वीडियोज में लाइव आओगे ना उसका भी वॉच टाइम भैया 60,000 होना चाहिए, और आपके जो वीडियोज है जिसको आप अपलोड करते हो, मतलब सिंपल वीडियो जो अपलोड करते हो उससे आपका 6 लाख मिनट्स कंप्लीट होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर 60,000 मिनट्स आपके लाइव वीडियो से कंप्लीट होना चाहिए, और उसके बाद आपको 30 दिनों के भीतर 5 वीडियोज को अपलोड करना होगा, और उसके बाद कम से कम 90 दिनों में आपको 3 बार लाइव आना होगा। अगर इतने क्राइटेरिया को आप कंप्लीट कर लेते हो तो भैया कॉन्ग्रेचुलेसन, आप लाइव एड्स के थ्रू भी पैसा कमा सकते हो, और लाइव आने से facebook पर बहुत ज्यादा बेनिफिट होता है। तो भाई मेरे लाइव आओ और इसको मोनेटाइज कर लो और इसे भी आप तगड़ा अर्निंग कर सकते हो। तो कर लेते हैं सबसे आखिरी और सबसे लास्ट मोनेटाइजेशन टूल्स का, जिसका नाम है सब्सक्रिप्शन मोनेटाइजेशन। तो देखिए सब्सक्रिप्शन मोनेटाइजेशन को मैं मोनेटाइजेशन टूल्स नहीं मानता हूं। जिस प्रकार से यूट्यूब में ज्वाइन बटन होता है ठीक उसी प्रकार से facebook में सब्सक्रिप्शन मोनेटाइजेशन होता है। तो देखिए सब्सक्रिप्शन मोनेटाइजेशन को मैं मोनेटाइजेशन टूल्स इसीलिए नहीं मानता क्योंकि इसमें एड उड नहीं चलता है। इसमें आप अपने फॉलोअर से पैसे लोगे और उसके बदले उनको सब्सक्रिप्शन दोगे, तो भैया इसीलिए मैं इसको मोनेटाइजेशन टूल्स नहीं मानता हूं। अगर आपको सब्सक्रिप्शन मोनेटाइज करना है तो उसके लिए क्राइटेरिया का बात कर लिया जाए तो यहाँ पर देखिए अगर सब्सक्रिप्शन से कैसे अर्निंग होगा तो यहाँ पर सिंपल कर रहा है कि आपके ऑडियंस जो आपको सब्सक्राइब करेंगे उसके बदले वो आपको कुछ पैसे देंगे, वही आपका अर्निंग होगा, ठीक है। तो अगर इसका एलिजिबल क्राइटेरिया का बात कर लिया जाए तो इसमें भी सेम होता है भैया, आपको कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी को फॉलो करना पड़ेगा, उसके बाद आपको एलिजिबल कंट्री में होना चाहिए। उसके बाद आपके facebook profile या फिर पेज के ऊपर मिनिमम 10,000 फॉलोअर्स कंप्लीट होने चाहिए। और उसके बाद आपको कम से कम at least profile has at least 250 weekly returning viewer. Returning viewer बोलने का मतलब है कि जो एक बार आपकी वीडियोज को देख लिए हैं और दोबारा आपकी वीडियोज को नहीं देखेंगे वो रिटर्निंग व्यूअर नहीं होंगे। तो मतलब अगर आपके वीडियोज को कोई एक बार देखा है तो भैया वीकली में कम से कम 250 व्यूअर ऐसे होने चाहिए जो कि आपके दूसरे वीडियो तीसरे वीडियोज को भी देखे, ठीक है। और उसके साथ आपको कम से कम पचास हजार पोस्ट एंगेजमेंट चाहिए। पोस्ट एंगेजमेंट बोलने का मतलब है अगर आप रील डाल रहे हो वो भी पोस्ट में आता है, अगर आप वीडियोस डाल रहे हो वो भी पोस्ट में आता है, अगर आप फोटोज डाल रहे हो वो भी पोस्ट में आता है। तो कम से कम आपको पचास हजार पोस्ट एंगेजमेंट चाहिए। और उसके साथ ही साथ आपको एक लाख अस्सी हजार मिनट्स का जो क्राइटेरिया है अगर आप उसको कंप्लीट कर लेते हो तो भैया आप facebook पर सब्सक्रिप्शन मोनेटाइजेशन को ऑन करके facebook से पैसा कमा सकते हो। अब बात कर लेते हैं भैया आप मोनेटाइज मोनेटाइज तो रट रहे हो, लेकिन भैया हम अपने facebook को मोनेटाइज कैसे करेंगे, facebook को मोनेटाइज करने के लिए हमको क्या-क्या डिटेल लगेगा और उसको मोनेटाइज करना आसान है या मुश्किल है। तो देखिए अगर आपको अपने facebook को मोनेटाइज करना है तब उसके लिए आपको facebook पर Payout अकाउंट को ऐड करना होगा और टैक्स इंफॉर्मेशन को बिल्कुल अच्छे तरीके से भरना होगा। तो देखिए टैक्स इंफॉर्मेशन को आपको भरने के लिए सबसे ज्यादा जो रिक्वायरमेंट होता है, आपके पास कम से कम एक पैन कार्ड होना चाहिए और आपके पास बैंक डिटेल होना चाहिए और बैंक का स्विफ्ट कोड या फिर आईएफएससी जो कोड होता है वो आपके पास अवेलेबल होना चाहिए। अगर आपके पास पैन कार्ड है, बैंक डिटेल है और स्विफ्ट कोड चाहे आईएफएससी कोड है जो कि आपके पासबुक पर लिखा हुआ रहता है, तब आप facebook पर Payout अकाउंट को बना सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास इन सब में से कोई भी चीज नहीं है तो उसके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आपका 18 साल से कम एज हुआ है तब आप अपने भैया के नाम पर, पापा के नाम पर या फिर किसी और के नाम पर facebook पर Payout अकाउंट को बनाकर उसके बिहाफ पर आप पैसे को ले सकते हो या फिर किसी का भी बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हो। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, जिसका भी आप पैन कार्ड दीजिएगा पूरा का पूरा Payout डिटेल और एड्रेस और प्रूफ उन्हीं के नाम पर आपको बनाना होगा और उन्हीं के बिहाफ पर आप पेमेंट को ले सकते हो। इससे कोई दिक्कत होने वाली बात नहीं है। facebook पर Payout अकाउंट कैसे बनाए, अगर मैं इस पर बताने लगूंगा तो ये वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। तो इस पर मैंने एक डिटेल में डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप जाकर वो वीडियो देखकर सीखकर आप facebook पर Payout बनाना सीख जाइएगा, जिससे आप अपने Facebook Page या फिर facebook profile को इजी तरीके से मोनेटाइज करके पैसे को कमा सकते हैं। तो भैया अब बात कर लेते हैं कि भैया facebook का जो मोनेटाइजेशन Criteria होता है उसको हम जल्दी से कैसे कंप्लीट कर सकते हैं, तुरंत का तुरंत कैसे पैसे को कमा सकते हैं। भैया ये आप बता दो, वीडियोज वायरल नहीं हो रहा है तो उसके लिए हम क्या करें। तो देखिए, अगर आप facebook के पेज पर काम कर रहे हो या फिर facebook के प्रोफाइल पर काम कर रहे हो तो सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना होगा कि आप लॉन्ग वीडियो क्रिएटर हो या फिर आप शॉर्ट वीडियो क्रिएटर हो। अगर आप रील पर काम करोगे तब आपको केवल और केवल स्टार्टिंग में रील के ऊपर काम करना है और आपको एड्स ऑन रील्स के पीछे भागना है, ना कि आपको इन स्ट्रीम एड के पीछे भागना है। अगर आप facebook पर लॉन्ग वीडियोज को अपलोड करोगे, लॉन्ग कंटेंट क्रिएटर हो, उस अवस्था में भी आपको facebook पर रील को भी अपलोड करना होगा और लॉन्ग वीडियोज को भी अपलोड करना होगा। ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, इसमें मिसमैच मत कीजिएगा। अगर आप facebook पर रील बनाने के लिए आए हो, facebook के रील पर आप काम करोगे, आप रील वीडियो क्रिएटर हो, तब आपको केवल और केवल पर डे मिनिमम तीन रील और मैक्सिमम पांच रील डालना है और ये काम आपको साठ दिनों तक करना है। इतना काम करने के बाद आपको 100% एड्स ऑन रील्स के लिए इनवाइटेड आ जाएगा। लेकिन अगर आप facebook पर लॉन्ग कंटेंट क्रिएटर हो, अगर आप लॉन्ग वीडियो बनाने के लिए आए हो, तब उस अवस्था में भी आपको facebook पर रील अपलोड करना होगा। क्यों? क्योंकि रील से बहुत ज्यादा फॉलोअर्स मिलते हैं, रील से बहुत ज्यादा वॉच टाइम काउंट होता है और भैया रील का जो वॉच टाइम होता है वो तो काउंट होता ही होता है, उसके साथ रील बहुत जल्दी वायरल हो जाता है, जिससे आपका इन स्ट्रीम एड का Criteria कंप्लीट हो जाएगा और भैया आप उसको मोनेटाइज भी कर पाओगे। तो अगर आप लॉन्ग कंटेंट क्रिएटर हो तब उस अवस्था में आपको दोनों वीडियोज को अपलोड करना होगा, आपको मिनिमम कम से कम पर डे दो रील को डालना होगा और एक लॉन्ग वीडियो कंटेंट को डालना होगा। अगर आप ऐसा रेगुलर वे में काम करोगे तब आप 2024 में बिल्कुल आसान तरीके से पैसे को कमा पाओगे। लेकिन अगर आप सच में भैया आपके अंदर जुनून है कि नहीं हमको 2024 में facebook से पैसा कमाना है, चाहे जे हो जाए हमको facebook से पैसा कमाना ही कमाना है, उस अवस्था में मैं डिस्क्रिप्शन में चार वीडियो का लिंक डाल दूंगा। वो चारों वीडियो को अगर आप देख लेते हो तो मैं आपको 100% गारंटी देता हूं कि आपको 2024 में facebook से पैसे कमाने से कोई भी नहीं रोक सकता है और आप facebook से तगड़ा अर्निंग कर पाओगे। तो ये थे facebook का monetization rule, Facebook monetization 2024 का ये था Criteria. अगर आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और डिस्क्रिप्शन में जाकर वीडियो को चेकआउट करें, उसको देखें, सीखे, पैसे कमाएं। अगर आपने यहां तक वीडियो देखा है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।